आप सभी को पता होगा कि 8 जुलाई 2024 ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरने की जो है लास्ट डेट है, जो कि आज है। तो क्या date बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और बढ़ेगी तो कब तक बढ़ेगी, ये जानने के लिए आप सभी उत्सुक होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। डीजीटी भारत सरकार ने 5 जुलाई 2024 को एग्जाम एक्टिविटीज का एक शेड्यूल जारी किया था, जिसमें उन्होंने एग्जाम से संबंधित एक्टिविटीज जैसे ट्रेनी के Attendance भरने की एक्टिविटी, ट्रेनी के फॉर्मेटिव असेसमेंट मार्क्स भरने की activity, practical exam fees paid unpaid करने की एक्टिविटी और सीबीटी एग्जामिनेशन फीस को पे करने की एक्टिविटी। इसके अलावा भी बहुत सारी एक्टिविटीज हैं, मगर ये मेन एक्टिविटीज हैं सभी इंस्टीट्यूट्स के लिए। SIDH portal पर ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरने के लिए डीजीटी भारत सरकार ने 30 जून से 8 जुलाई तक का समय दिया था सभी आईटीआईज को, और ट्रेनी के प्रैक्टिकल एग्जाम फीस स्टेटस को पेड ऑब्लिक अनपेड और सीबीटी एग्जाम फीस को पे करने के लिए डीजीटी भारत सरकार ने 30 जून से 13 जुलाई तक का समय दिया था और आज 8 जुलाई है, मतलब Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरने का लास्ट डेट। ऐसा आप में से 90% लोग सोचते होंगे और 10% लोगों को पता है कि date बढ़ेगी। अब आप लोग सोचेंगे कि मैं इतना कॉन्फिडेंट कैसे हूं कि date बढ़ेगी, तो अब ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि मैं जो अब आपको बताऊंगा उसके बाद आप भी इन 10% लोगों की तरह कॉन्फिडेंट हो जाएंगे। आपको याद होगा कि 28 जुलाई 2024 को डीजीटी भारत सरकार ने सभी स्टेट्स ऑब्लिक यूनियन टेरिटरीज के लिए एक लेटर जारी किया था, जिसमें उन्होंने ट्रेनी वेरिफिकेशन की जो लास्ट डेट है उसको 30 जून 2024 से बढ़ा के 15 जुलाई 2024 कर दिया था। अब आप लोगों की एक कमी है कि आप लोग कभी भी कोई भी लेटर ध्यान से नहीं पढ़ते हैं। चलिए कोई बात नहीं, अगर आपने मिस कर दिया था तो हमने आपको यहाँ बता दिया है। तो जब ट्रेनी वेरिफिकेशन यानी कि ट्रेनी का PRN permanent registration number generate करने की लास्ट डेट 15 जुलाई है, तो फिर ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरने की लास्ट डेट 8 जुलाई कैसे हो सकती है? अगर डीजीटी ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरने की date को नहीं बढ़ाएगा तो आप खुद सोचिए कि 8 जुलाई के बाद जिन ट्रेनी का पीआरएन यानी कि परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा, उन ट्रेनी की Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स कैसे भरे जाएंगे और कैसे ये बच्चे एग्जाम में अपीयर होंगे। क्योंकि एग्जाम में अपीयर होने के लिए जितना जरूरी ट्रेनी का पीआरएन यानी कि परमानेंट रजिस्ट्रेशन नंबर है, उतना ही जरूरी है ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स भरना। ट्रेनी के Attendance 80% के बराबर या 80% से ज्यादा होने चाहिए और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स 60% के बराबर या फिर 60% से ज्यादा होने चाहिए, तभी ट्रेनी जो है एग्जाम में अपीयर हो पाएगा। तो फाइनली ये तो तय है कि एग्जाम की एक्टिविटी जो है उसकी date तो बढ़ेगी, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि सभी एक्टिविटीज की date बढ़े।
मगर इन चार एक्टिविटी यानी कि ट्रेनी के Attendance, फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स, प्रैक्टिकल फीस स्टेटस को पेड अनपेड और सीबीटी एग्जाम फीस को पेड करने की जो डेट है वो तो जरूर बढ़ेगी। अब डेट बढ़ेगी तो कितनी बढ़ेगी ये तो डीजीटी का लेटर आने के बाद ही पता चलेगा। बहुत सारे लोग सोचेंगे कि हो सकता है एग्जाम भी पोस्टपोन हो, तो देखिए अभी इस चीज को मत मान के चलिए जब तक कोई भी चीज राइटिंग में नहीं आती है, क्योंकि अभी भी इतना टाइम ड्यूरेशन है कि एग्जाम की एक्टिविटी का शेड्यूल को बढ़ा के एग्जाम ऑन टाइम कंडक्ट कराया जा सकता है। तो आप लोग जो हैं अपने ट्रेनीज को बोलिए कि वो अपनी प्रिपरेशन जो है लगातार करते रहें और आप लोग जो है एग्जाम से रिलेटेड जितनी भी एक्टिविटीज हैं उसको टाइमली परफॉर्म करिए, क्योंकि अगर आपके स्तर से कोई भी लापरवाही होगी या ट्रेनी का कोई भी डिटेल भरने से रह गई तो उसके लिए दोबारा से जो है डेट एक्सटेंड हो सकता है ना हो। लेकिन एक बार एग्जाम की एक्टिविटीज जो चार एक्टिविटीज हमने यहाँ भी आपको बताई हैं इनकी डेट तो जरूर एक्सटेंड होगी। होप आप सब लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर इसके बाद भी आपका कोई कंफ्यूजन रह जाता है तो आप जो है हमें यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, हम जल्द ही जो है आपकी प्रॉब्लम को टेकअप करके उसके रिगार्डिंग जो है सॉल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। ऐसी ही iti और sid portal से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए iti ke gyani को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। साथ ही नोटिफिकेशन के बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा और जाते-जाते वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इस वीडियो को हो सके तो अपने iti के सभी ग्रुप में शेयर कर दीजिए, ताकि सभी लोग जो लोग सोच रहे हैं कि आज लास्ट डेट है उन सभी लोगों को पता चल जाए कि 15 तारीख जो है ट्रेनी का पीआरएन जनरेट करने की तिथि है और इसकी वजह से जो है ट्रेनी के Attendance और फॉर्मेटिव असेसमेंट के मार्क्स बढ़ने की जो डेट है उसके 99% चांसेस हैं कि डेट बढ़ेगी। अब बहुत सारे लोग सोचेंगे हो सकता है कि डीजीटी डेट ना बढ़ाए और डीजीटी जो है नेक्स्ट शेड्यूल में उन बच्चों के एग्जाम कराए। तो देखिए किसी भी एग्जाम को जब कंडक्ट कराया जाता है तो जितनी व्यवस्था 1 लाख बच्चों को बैठाने में लगेगी उतने ही मैन पावर और उतनी ही इनकम 1,10,000 बच्चों को बैठाने में लगेगी। और इस समय आप जानते हैं कि बहुत ही थोड़े बच्चे हैं जिनका पीआरएन बचा हुआ है। अगर ऑल इंडिया लेवल पे बात करूँ तो अप्रॉक्सीमेटली 50,000 के आसपास होंगे, तो इसीलिए डेट बढ़ने के तो चांसेस हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो में जो आप लोगों के लिए और भी ज्यादा इंफॉर्मेटिव होगी।